शिमला शहर में एक लाख रुपए की पेंटिंग के चर्चे देखने पहुँच रहे लोग प्रदर्शनी में हो रही खासी कमाई। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला के ऐतिहासिक रिज मैदान पर इन दिनों राज्य संग्रहालय और भाषा एवं संस्कृति विभाग की ओर से विशेष प्रदर्शनी का आयोजन किया गया है। इस प्रदर्शनी में कुल्लू शॉल, चंबा रुमाल, किन्नौर शॉल और वुडन क्राफ्ट के स्टॉल लगाए गए हैं। इस सब के बीच यहाँ बुद्धिज्म को दर्शाने वाली थांका पेंटिंग हर किसी का ध्यान अपनी ओर खींच रही है। यहाँ पर थांका पेंटिंग का दाम एक लाख रुपए है। अब कोई यह पेंटिंग खरीद सके या नहीं, लेकिन इस पेंटिंग को देखने यहाँ लोग जरूर पहुँच रहे हैं। शहर भर में इस पेंटिंग के खूब चर्चे हैं। थांका पेंटिंग को बेहद खास माना जाता है। इस एक लाख रुपए की पेंटिंग के बॉर्डर पर 24 कैरेट सोने का इस्तेमाल किया गया है। इसके अलावा पेंटिंग बनाने में तिब्बत से आने वाले स्टोन पाउडर भी प्रयोग में लाए जाते हैं। इस थांका पेंटिंग को बनाने में 11 दिन से ज्यादा का समय लगा है। थांका पेंटिंग को बनाते वक्त बेहद बारीकी से काम किया जाता है। इस पेंटिंग में जब भगवान बुद्ध का मुंह बनाया जाता है तो पवित्रता का भी खास ध्यान रखा जाता है। पेंटिंग स्टॉल चलाने वाले सोनम का कहना है कि शिमला के लोग काफी पेंटिंग्स खरीद रहे हैं। लोग एक लाख रुपए वाली पेंटिंग के बारे में भी पूछते हैं, लेकिन स्टॉक में इसे नहीं लगाया गया है। जब लोग उत्सुकता से पेंटिंग के बारे में पूछते हैं तो वे खुद भी गौरवान्वित महसूस करते हैं। साथ ही ये भी बताया कि रात रात भर बैठकर पूरा परिवार पेंटिंग्स बनाता है। इसमें काफी खर्च भी आता है, लेकिन जब अच्छी खरीदारी लोग करते हैं तो अच्छी कमाई भी हो जाती है।
इसमें कमाई तो अब वो बोल नहीं सकेंगे कितना अब दिन में कितना सेल हो जाता है, कितना होता है, वो तो कस्टमर के ऊपर डिपेंड होता है। कभी ज़्यादा भी होता है, कोई दिन में होता भी नहीं है। और बाकी मेहनत का बात करेंगे तो उसमें बहुत सारा मेहनत होता है। कई पेंटिंग में जैसे नॉर्मल वाला सो पेंटिंग छोटे वाला चार दिन से से लेकर बड़े बड़े बनाएँगे तो दो तीन साल तक भी एक पेंटिंग का हो जाता है, टाइमिंग लग जाता है जी।
अर्थ प्रकाश के लिए शिमला से देव की रिपोर्ट।
नहीं, हमारा फैमिली मेंबर है, हमारा बाकी फ्रेंड सर्कल्स में हमारा फैमिली ग्यारह लोगों को एवरीडे रोज़ बनाता है। एक लाख तो एक हिसाब से मेहनत का हिसाब से तो हमारा जो आर्टिस्ट का चार्ज है वो तो जैसे हमारा एक महीना बीस दिन तक हमने बीस दिन पच्चीस दिन टाइम निकाल के बना हुआ है। बाकी गोल्ड का चार्ज चालीस से पैंतालीस हज़ार तक का गोल्ड का चार्ज और स्टोन का कलर का चार्ज आ जाता है। बाकी मिला के और एक लाख तक का बन जाता है।